हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं कि आप अच्छे होंगे। I am Naveen, welcome to my YouTube channel basic maths on tips. और इस वीडियो में मैं करने वाला हूं class eighth NCERT book exercise 2.6 question number 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 5 तक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 1 में हमें दिया है कि eight x minus three upon three x जो है टू के इक्वल है, तो हमें यहाँ पर इस इक्वेशन को सॉल्व करना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर क्वेश्चन लिख लिया है। तो इस कंडीशन में जैसे कि p अपॉन क्यू और r अपॉन एस हो इक्वल टू का साइन हो बीच में, तो हम हमेशा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं। तो यही सिचुएशन यहाँ पर है। तो इसके नीचे मैं वन लगा लेता हूँ और क्रॉस मल्टीप्लाई करूँगा एट एक्स माइनस थ्री को वन से और थ्री एक्स को टू से। तो जब एट एक्स माइनस थ्री को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो एज इट इज ही रहेगा ये, और थ्री एक्स को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स एक्स। अब देखिए यहाँ पर ये एट एक्स अपनी जगह पर ठीक है, सिक्स एक्स इधर आ जाएगा, तो eight x minus six x, तो मैं वेरिएबल जो है लेफ्ट हैंड साइड लिख रहा हूँ और न्यूमेरिकल राइट हैंड साइड लिखूंगा, तो ये माइनस थ्री जो है ये उधर चला जाएगा, तो ये हो जाएगा प्लस थ्री। तो एट एक्स में से सिक्स एक्स गए तो बचेगा टू एक्स, ठीक है, प्लस माइनस माइनस करा है, निशान बड़ी संख्या का लगेगा प्लस का, और is equal to three. तो एक्स is equal to ये जो टू है ये अपॉन में आ जाएगा, तो थ्री अपॉन में टू। तो इस तरह से एक्स जो है उसकी वैल्यू हो जाती है थ्री अपॉन टू। अब चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पर। देखिए सेकंड क्वेश्चन में हमें दिया है नाइन एक्स अपॉन में seven minus six x equal to fifteen. ये भी बिल्कुल उसी तरह से करना है हमें। देखिए मैंने यहाँ क्वेश्चन लिख लिया है, तो यहाँ फिफ्टीन के नीचे क्वेश्चन है तो वन लगा लूँगा। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, नाइन एक्स को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा नाइन एक्स। अब यहाँ पर फिफ्टीन को हमें मल्टीप्लाई करना है सेवन माइनस सिक्स एक्स से, तो मैं इसको पहले इसको इस तरह से लिख लेता हूँ, फिफ्टीन ब्रैकेट में सेवन माइनस सिक्स एक्स, यानी कि मैं मल्टीप्लाई कराऊंगा। जैसे कि आप जानते हैं कि ए बी माइनस सी होता है, तो ए को बी से मल्टीप्लाई कराते हैं, फिर ए को सी से मल्टीप्लाई कराते हैं। तो यहाँ वही है, यहाँ नाइन एक्स ऐसे लिख लेते हैं, फिफ्टीन को सेवन से मल्टीप्लाई कराते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर आएगा वन ज़ीरो फाइव, और फिफ्टीन को सिक्स एक्स से मल्टीप्लाई कराएंगे तो आ जाएगा माइनस नाइन्टी एक्स। उसके बाद वही एक्स एक्स एक तरफ रखेंगे, तो यहाँ पर नाइन एक्स अपनी जगह पे ठीक है, ये जो नाइन्टी एक्स है ये माइनस का है तो इधर आ जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा प्लस नाइन्टी एक्स, और यहाँ पर वन ज़ीरो फाइव अपनी जगह पे रखा हुआ है। अब प्लस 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 होगा यहाँ पर, तो इस तरह से ये बन गया ninety nine x, ninety plus nine, और यहाँ पर है वन ज़ीरो फाइव, तो वन ज़ीरो फाइव और ये जो नाइन्टी नाइन अपॉन में आ जाएगा। अब हम इसकी कटिंग कर सकते हैं एक ही टेबल से, तो थ्री से कट रहा है तो थ्री थ्री जा नाइन और थ्री फाइव जा फिफ्टीन, और यहाँ थ्री थ्री जा नाइन, यहाँ थ्री थ्री जा नाइन। तो इस तरह से थर्टी फाइव अपॉन में थर्टी थ्री जो है इसका आंसर आ जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें दिया है z अपॉन में z प्लस फिफ्टीन जो है फोर अपॉन नाइन के इक्वल है, इससे भी बिल्कुल वैसे ही करेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ क्वेश्चन लिख लिया है, अब यहाँ पर मैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देता हूँ इसकी, तो नाइन की जेड से मल्टीप्लाई करूँगा, ठीक है, तो नाइन जेड हो जाएगा, और यहाँ फोर की करूँगा जेड प्लस फिफ्टीन के साथ, यहाँ नाइन जेड एज ही, यहाँ फोर इंटू जेड हो गया फोर जेड, और यहाँ फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी। अब इसके बाद नाइन जेड अपनी जगह पर है, ये फोर जेड प्लस का था तो ये इधर आ गया माइनस, और यहाँ पर सिक्सटी। तो नाइन जेड में से फोर जेड जाएंगे तो बचेगा फाइव जेड, और ये फाइव जेड जो है वो सिक्सटी के इक्वल है। तो जेड निकालने के लिए हम सिक्सटी अपॉन में फाइव कर देंगे। फाइव की टेबल से सिक्सटी कट जाता है, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव और फाइव टू जा टेन। तो जेड की वैल्यू जो है वो आ जाती है ट्वेल्व। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में मैं दिया है three y plus four upon में टू माइनस सिक्स वाई जो है माइनस टू अपॉन फाइव के इक्वल है। तो मैं क्वेश्चन लिख लेता हूँ इसको। तो देखिए मैंने यहाँ पर क्वेश्चन लिख लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर भी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होगी, तो फाइव की मल्टीप्लाई होगी थ्री वाई प्लस फोर के साथ और माइनस टू की मल्टीप्लाई होगी टू माइनस सिक्स वाई के साथ। तो फाइव थ्री जा यहाँ हो गया फिफ्टीन वाई, फाइव की थ्री वाई से करेंगे फिर फाइव की फोर से करेंगे तो फाइव फोर जा ट्वेंटी। अब माइनस टू की टू के साथ करेंगे तो माइनस फोर, फिर माइनस टू की सिक्स वाई के साथ करेंगे तो माइनस माइनस होता है प्लस, और सिक्स टू जा यहाँ ट्वेल्व, यहाँ वाई। अब इसके बाद वाई वाई वाले एक तरफ रख लेते हैं, तो फिफ्टीन वाई अपनी जगह पर है, ट्वेल्व वाई इधर आके माइनस का हो जाएगा, माइनस फोर अपनी जगह पर है, प्लस ट्वेंटी इधर आकर माइनस का हो जाएगा। तो यहाँ फिफ्टीन में से ट्वेल्व वाई लेस कर देता हूँ, आ जाता है थ्री वाई, और ये माइनस माइनस प्लस, तो ये माइनस ट्वेंटी फोर हो गया। तो वाई निकालने के लिए थ्री वाई इसके बराबर, तो वाई निकालने के लिए हम क्या करेंगे, माइनस ट्वेंटी फोर अपॉन में थ्री, और थ्री के टेबल में ट्वेंटी फोर आ जाता है एट जा पे, तो यहाँ काट लेते हैं, तो माइनस एट जो है वो वाई की वैल्यू आ जाती है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब देखिए लास्ट क्वेश्चन है question number five. Question number five में दिया है seven y plus four upon में वाई प्लस टू जो है माइनस फोर अपॉन थ्री के इक्वल है। तो मैं इसको लिख लेता हूँ पहले। देखिए मैंने क्वेश्चन लिख लिया है, तो मैं थ्री को सेवन वाई प्लस फोर से मल्टीप्लाई कराऊंगा और माइनस फोर को वाई प्लस टू से मल्टीप्लाई कराऊंगा, यानी कि क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। तो थ्री को मैं लिख लेता हूँ कि सेवन वाई प्लस फोर से मल्टीप्लाई करा रहा हूँ और माइनस फोर को वाई प्लस टू से करा रहा हूँ। तो थ्री को सेवन वाई से कराऊंगा तो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन वाई होगा। थ्री को प्लस फोर से कराऊंगा तो थ्री फोर जा ट्वेल्व होता है, तो ये ट्वेल्व लिख दिया। माइनस फोर को वाई से कराऊंगा तो माइनस फोर वाई हो गया, और माइनस फोर को प्लस टू से मल्टीप्लाई कराऊंगा तो माइनस एट हो गया, minus plus minus four to जा एट, इस तरह से। और ट्वेंटी वन वाई अपनी जगह पर है, ये फोर वाई माइनस का तो इधर आ जाएगा, प्लस का हो जाएगा plus four y, minus eight अपनी जगह पर है, प्लस ट्वेल्व जो है वो इधर आ जाएगा।
देखिए यहाँ पर जो प्लस का ट्वेल्व था ये इधर आके माइनस ट्वेल्व हो गया। अब यहाँ पर हम सॉल्व कर लेते हैं, तो प्लस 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 ये हो जाएगा हमारे पास twenty five y, twenty one plus four twenty five हो गया, और इधर माइनस माइनस प्लस, तो यहाँ पर ऐड करके हो जाता है ट्वेंटी, निशान बड़ी संख्या का ट्वेल्व का लगेगा, और माइनस माइनस प्लस होने की वजह से हमें प्लस करके लिख दिया। अब y निकालने के लिए हम क्या करेंगे, माइनस ट्वेंटी अपॉन में ट्वेंटी फाइव। अब ये एक ही टेबल में कट सकते हैं तो हम इसे काट लेते हैं। जैसे फाइव की टेबल में कट रही है तो फाइव फोर जा ट्वेंटी हो गया और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव हो गया। तो इस तरह से मैं कह सकता हूँ कि जो y की वैल्यू आई है वो माइनस फोर अपॉन फाइव आई है। तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन थे। आशा करता हूँ कि आपको सभी क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अगर किसी भी क्वेश्चन में किसी भी तरह का कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं उसका ज़रूर रिप्लाई करूँगा। और इस चैप्टर के सभी क्वेश्चन जो हैं ऑलरेडी अपलोडेड हैं, आप उन्हें भी चेक कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए क्वेश्चंस लेकर। तब तक आप प्रैक्टिस कीजिए और इम्प्रूव कीजिए अपनी मैथ्स। Good bye.